हे एवरीवन, नमस्कार। योगेश चंद्र शुक्ला नाम है हमारा। स्वागत है आपके इस नए बैच में जो आपको बोर्ड परीक्षा में और नीट के एग्जामिनेशन पे बहुत मदद करने वाला है। सो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, अंत तक जरूर देखें। बेटा याद रखना ये नया कोर्स है और बहुत इम्तिनान से, बहुत आसानी से मैं आपको छोटे-छोटे बिंदुओं को लेकर आगे बढ़ रहा हूं और बहुत ही जल्द हम बहुत जरूरी चैप्टर पे चल रहे हैं। तो उससे पहले इस छोटे चैप्टर से अपनी तैयारियों को जोर जरूर दे दें ताकि आपको बढ़िया समझ में आ जाए। अपने सभी दोस्तों को बता दें कि इस चैनल पे आपको बोर्ड के नए सेशन स्टार्ट तैयार हो चुके हैं और आपके नीट के लिए भी इन प्रश्नों के, इन टॉपिक्स की बहुत ज्यादा महत्वता होगी। तो अगर आप चाहते हैं कि बोर्ड के साथ नीट अगले साल आपका बहुत अच्छा निकल जाए तो इन सेशन को देखते रहिए, जुड़े रहिए। नई वीडियो के तलाश में चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जिस दिन भी मेरी नई वीडियो आप तक पहुंचे उस दिन डायरेक्ट आप तुरंत उसे देखकर कवर कर लें। बिल्कुल भी वीडियो छोड़े ना, क्योंकि एक बैकलॉग अगर आपका होता जाएगा तो एक बड़ा बजट आपके पास में आ जाएगा कि फिर इतनी सारी चीजें कैसे कवर करें, तो इसलिए करते रहें। अपने दोस्तों से शेयर करना, सब्सक्राइब भी करना हमारे चैनल को, बेल आइकन प्रेस करना। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज मैं आपको बताऊंगा क्या, लैंगिक जनन के विषय के बारे में। तीन लेक्चर ऑलरेडी हो चुके हैं, चौथा लेक्चर आज एयर है में है, फ्लोर में आपके पास दिख रहा है। तो चौथे लेक्चर की आज मैं बात करता हूं। लास्ट क्लास तक मैंने तुम्हें अलैंगिक जनन के विषय पे बात की थी और मुझे सबसे पहले कमेंट सेक्शन पे पहला आंसर चाहिए। मुझे बताइए सबसे पहले कि भाई जेम्यूल किसमें बनता है। वीडियो दो मिनट पॉज कर दें और आंसर कमेंट सेक्शन पे मार के देखें कि जेम्यूल किसमें बनता है और जेम्यूल किस प्रकार के जनन में आता है, ये कमेंट सेक्शन पे फटाफट बताइए। अब पॉज आप हटा सकते हैं, आंसर आपने दे दिया होगा और सारे के सारे याद रखना, जब मैं कुछ कहता हूं तो आपको आंसर देना ही होगा, तभी आपको पता चलेगा कि आपने पुरानी क्लास अच्छे से पढ़ी है, हां या नहीं। चलिए पॉज हटा दीजिए, अब उस क्वेश्चन को आगे बात करते हैं। ठीक है, हटा दिया होगा, कमेंट कर दिया होगा, और जिसने अभी तक कमेंट नहीं किया है फिर कमेंट के लिए बोल रहा हूं, करके बताओ जेम्यूल किसमें पाया जाता है, सही या गलत बताओ, और नहीं पाया पता है तो प्रीवियस क्लास जाकर देखो, पता चल जाएगा। अब हम बात करेंगे बेटा यहां से लैंगिक जनन के विषय पे। जिन बच्चों ने मेरी लास्ट क्लास तक देखी है उन्हें प्रॉपर यह पता चल गया होगा कि अलैंगिक जनन क्या है, और जो बच्चे नहीं देखे हैं वो प्रीवियस क्लासेस जरूर जाकर देखें। अब हम बात करने वाले हैं लैंगिक जनन की, Sexual Reproduction की बात करते हैं। Sexual Reproduction में मेन क्या तीन चार पांच चीजें क्या होती हैं। Sexual Reproduction की सबसे बड़ी चीज होती है बेटा कि यहां पर दो जनक की आवश्यकता होती है। तो यहां पर पॉइंट होता है सबसे पहला याद रखना कि दो जनक की आवश्यकता होती है। इसे आप इंग्लिश में कहते हैं बाई पेरेंटल होता है। बाई पेरेंटल का मतलब होता है द्विजनकीय। अब सवाल आता है दो जनक की जरूरत क्यों पड़ती है, तो जहां से शुरुआत होती है वही उसका जवाब होता है। दो जनक की जरूरत यह है क्योंकि दो जनक होंगे तो एक होगा बेटा इनमें से नर और एक इनमें से होगा मादा। फिर क्या होगा, नर और मादा जो है फिर यहां पर करेंगे बेटा युग्मक जनन।
युग्मक जनन होगा। तो ये दूसरी प्रक्रिया हो गई। तो नर जो है वो क्या बनाएगा? वो बनाएगा नर युग्मक बनाएगा, युग्मक जनन से। मादा क्या बनाएगा? मादा युग्मक बनाएगी और इस तरीके से दो जो हैं वो युग्मक जनन हो जाएंगे। युग्मक जनन बने क्यों भाई? ये दोनों अलग हैं, इसका आनुवांशिक पदार्थ अलग है, इसका आनुवांशिक पदार्थ जो है, पदार्थ दोनों का अलग अलग है, ये बात आपको जाननी होगी। और जब आनुवांशिक पदार्थ अलग अलग है, अलग अलग है दोनों का, फिर क्या होगा? युग्मक बने ही क्यों हैं? युग्मक के मिलने के लिए, और इसे अपन कहते हैं बेटा निषेचन, या फिर सामान्य भाषा में कहें तो युग्मक का बेटा संलयन। तो तीसरी प्रक्रिया जो होगी वो होगी उसके संलयन की। और जब नर युग्मक और मादा युग्मक मिलते हैं तो बनता है बेटा युग्मनज। अब देखो युग्मनज जो है वो एक नर जो अलग था, मादा अलग थी, दोनों का आनुवांशिक पदार्थ अलग था, युग्मनज बना और यह युग्मनज आगे जाकर भ्रूण का निर्माण करेगा और भ्रूण आगे जाकर जीव का निर्माण करेगा। यह जीव अपने माता-पिता से थोड़ा अलग होगा, ये जीव अपने माता-पिता से थोड़ा अलग होगा और इनके अलग होने की लाइन पर ही पूरी कहानी टिकी हुई है कि भाई यहां पर जनक से अलग होते हैं, क्लोन नहीं बनते, आनुवांशिक पदार्थ अलग है, निषेचन होगा और निषेचन के बाद फलस्वरूप आप ये कहते हैं, फलस्वरूप ये कहते हैं माता-पिता से, माता-पिता से भिन्न नहीं कह सकते, लेकिन आपको यह बताना पड़ेगा कि यार भिन्न तो नहीं है बहुत ज्यादा, लेकिन बिल्कुल समान भी नहीं है। आनुवांशिक रूप से भिन्न, आनुवांशिक रूप से भिन्न संतति का निर्माण होता है, एकदम समान। अब जब भिन्न संतति जब आनुवांशिक रूप से कह सकते हो तो आप इसे कह सकते हैं कि इनके लक्षण भी अलग-अलग होंगे। इनके जब शारीरिक रूप से अलग हैं तो लक्षण भी अलग-अलग रहेंगे, रूप से भिन्न संतति मतलब निर्माण होगा या बनेंगी बनेंगी। तो हो गई कहानी खत्म। यहां पर पॉइंट है और यही सबसे जरूरी बात है, और ये बात याद रखने का है कि जब भी तुम लैंगिक जनन करोगे तो जनक संतति के एकदम समान नहीं होगा। इससे विभिन्नता आती है, विभिन्नता उत्पन्न होती है, विभिन्नता, विभिन्नता उत्पन्न होती है। और ये जो विभिन्नता उत्पन्न होती है यह विकास में सहायक है। किसमें सहायक है मेरे बच्चे? विकास में सहायक है। तो तुमसे पूछा जाएगा कि विकास मतलब क्या होता है? विकास का मतलब डेवलपमेंट नहीं, विकास मतलब चेंजेस, बदलाव, कुछ अलग हो रहा है। तो जब अलग हो रहा होगा तो अलग होने के लिए आपकी आवश्यकता यहां पर पड़ती है, जरूरत होती है, आवश्यकता होती है किस चीज की? विकास की। तो आपको ये हर एक पॉइंट आपको याद रखना है कि बाई पेरेंटल होंगे, युग्मक जनन होगा, निषेचन होगा, विभिन्नता उत्पन्न होगी जनक से और यह विकास में सहायक है। विकास में सहायक का मतलब क्या लगता है आपको? जो आज मनुष्य है वो जन्म जन्मांतर से मनुष्य ही था। बताइए, जो आज मनुष्य है, मनुष्य हमेशा ऐसा ही दिखता था क्या? हमारे पूर्वज बंदर हुआ करते थे, उनसे हम पैदा हुए, फिर अलग तरीके के मनुष्य, आज हम अलग तरीके के मनुष्य हैं। तो दुनिया में हमेशा मनुष्य एक जैसा ही नहीं था, विभिन्नता आई है तो ऐसा हुआ है। दुनिया में हमेशा जितने भी जानवर जनन करते हैं सब एक जैसे नहीं थे, उनमें विभिन्नता आई है तो आज ये ऐसे हुए हैं। तो ये विभिन्नता जो है लैंगिक जनन की वजह से आती है। अदरवाइज अगर अलैंगिक जनन होता तो दुनिया के हर जीव पहले भी वैसा था, आज भी वैसे ही। बदलाव होना बहुत जरूरी है और ये बदलाव आपको परिस्थिति के अनुसार ढालता है और इस ढालने की प्रक्रिया को ही हम विकास कहते हैं। प्रकृति की आवश्यकताओं के अनुरूप हमको बदलना, यही विकास कहलाता है, यही विकास कहलाता है। यह लैंगिक जनन से आता है। ये पांच पॉइंट हैं जो लैंगिक जनन के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। ठीक है, चलिए मुझे कमेंट सेक्शन पे दो पादप का नाम बताइए, दो पादपों का नाम बताइए, प्लांट का नाम बताइए जो लैंगिक जनन कर सकते होंगे, और दो जंतुओं का नाम बताइए जो लैंगिक जनन कर सकते हैं। वीडियो पॉज करें, कमेंट सेक्शन पे फिर से फटाक से आंसर मारो और बताओ मुझे। क्वेश्चन नंबर टू, जो भी बच्चा आंसर देगा क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर टू करके देना। मुझे कमेंट सेक्शन पे आंसर चाहिए। याद रखना आपके आंसर ही मुझे बताएंगे कि बच्चे कितने सीरियस हैं पढ़ाई को लेकर। याद रखना मैं बहुत सीरियस हूं तुम्हारे बोर्ड की परीक्षा को लेकर, तुम्हारे नीट की परीक्षा को लेकर, इसलिए मुझे तुमसे सीरियस होने की उम्मीद है। बच्चे कमेंट सेक्शन पे दूसरा प्रश्न जरूर मारो। तीसरे पॉइंट पे आते हैं। ठीक है भाई, चलो हो गई सारी बातें, लैंगिक जनन हो गया, कहानी हो गई, हमारे पास में कॉन्सेप्ट है। अब हम देखते हैं कि ये कार्यक्रम कैसे चलता है। ठीक है, तो ये बिल्कुल पेरेंट के जैसा बिल्कुल समान नहीं रहता, ये बात हमको पता है। चलिए भाई, अब ये ये पॉइंट ही तो हो गई भाई, बाई पेरेंटल है, युग्मक जनन, विभिन्नता होती है वगैरह वगैरह। यह यह एक ऐसी प्रक्रिया है, लैंगिक जनन जो प्रक्रिया है ना, ये थोड़ी सी इलोबरेटेड, मतलब क्या बोलना चाहिए, विस्तृत, विस्तृत कार्यक्रम है, विस्तृत धीमी प्रक्रिया है, धीमी प्रक्रिया है। ये एक एक लाइन तुमसे पूछी जाएगी, याद रखना। तुम्हें आज ये भले लग रहा हो कि ये बहुत नॉर्मल सी बात बता रहा हूं मैं तुम्हें, ये हर एक चीज पूछी जाएगी कि भाई ये विस्तृत प्रक्रिया है, कहां युग्मक बनेगा, फिर युग्मक मिलेगा, फिर भ्रूण बनेगा, फिर भ्रूण बन के आगे जाएगा, लंबी प्रक्रिया। आपको मनुष्य में पता है नौ महीने बच्चे बनता है, नौ महीने के बाद भ्रूण बाहर निकलता है, नौ महीने लग गए भाई, और जैम्यूल बनने में तीन सेकेंड, चार सेकेंड, पांच सेकेंड बस। बैक्टीरिया बनने में आधा सेकंड, आधा दशमलव और आधा सेकंड, लेकिन ये बहुत लंबी प्रक्रिया है, विस्तृत और धीमी प्रक्रिया है, बहुत धीमी प्रक्रिया है, धीरे धीरे चलता है एज कंपेयर टू और, और मतलब जटिल भी है, जटिल भी, जटिल प्रक्रिया है, ये भी याद रखना है। एक तो जटिल भी है, मतलब बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, आसान नहीं है, धीमी है और विस्तृत प्रक्रिया है, ये बात आपको क्लियर हो गई। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब आगे बात करते हैं, इसमें जनन के लिए हमारे पास में एक पॉइंट आता है कि ये जो, अ, जनन काल है, जो भी काल है, जीवन काल है, इसमें हम अलग-अलग समय में बांट सकते हैं, ठीक है। तो लैंगिक जनन की जो अवधि है, अवधि को हम बात करते हैं, अवधि को जो जीवन अवधि है, अवधि जिस, जिस जीवन की अवधि होगी उस जीवन अवधि को हम तीन अलग-अलग पार्ट में बांट देते हैं। जो जीवन की अवधि है उसको हम अलग-अलग पार्ट में बांट देते हैं। यार देखो जीवन में कुछ क्या होता है, जिसे अपन एक को वर्ड कहते हैं जुवेनाइल, जुवेनाइल अवस्था, जुवेनाइल स्टेज। जीवन तीन अवस्थाओं में बटा होता है, हम ऐसा मानते हैं। जुवेनाइल स्टेज, दूसरे का नाम होता है रिप्रोडक्टिव एज, रिप्रोडक्टिव एज, ठीक है, ये रिप्रोडक्टिव स्टेज हो गया, जनन प्रावस्था। तीसरी प्रावस्था आ गई जिसे अपन कहते हैं सेनेसरी, सेरी फेज, सेनेसरी फेज, सेनेसेंट फेज इसे अपन कहेंगे, या वृद्धावस्था कह सकते हैं, ठीक है। तो आइए बात करते हैं यहां पर कि पहला पार्ट आता है जुवेनाइल स्टेज, या फिर, अ, जो जुवेनाइल को मतलब आप इसे कह सकते हैं किशोरावस्था, बाल्यावस्था। हिंदी में आप इसे क्या कहेंगे, इसे कहेंगे लल्ला बाल्यावस्था, छोटे हो अभी तुम, बाल्यावस्था, ठीक है, ये हो सकता है किशोरावस्था, या फिर आप बोल सकते हैं कायिक अवस्था, कायिक अवस्था, ये एक अवस्था होती है कायिक अवस्था। ये कायिक अवस्था याद रखना पौधों में होती है। बचपना बेटा, बचपना और बाल्यावस्था, जुवेनाइल स्टेज, जुवेनाइल स्टेज, किशोरावस्था, ये सब अवस्था जो है वो जंतुओं में होती है, जंतुओं में होती है, ठीक है। रिप्रोडक्टिव अवस्था, यहां पर लोग जनन कर सकते होंगे, जनन प्रावस्था। इसके बाद वृद्धावस्था। तो जीवन के तीन स्टेज होते हैं, तो मैं कहेंगे ये कौन सी बात बताई, सबको पता होता है, बचपन, बुढ़ापा, जवानी, तीन स्टेज तो सबको सही होते हैं, लेकिन यहां पर इसकी नई कहानी ऐड होगी और उस नई कहानी को हम लोगों को ऐड करना होगा, डिटेल में पढ़ना होगा, ध्यान से देखते हैं कि वो कैसे कैसे हो सकता है, ठीक है। तो जीवन अवधि जो है, जीवन सबका अलग-अलग प्रकार से होता है। किसी का बचपन लंबा होता है, किसी की जवानी लंबी होती है, किसी का बुढ़ापा लंबा होता है। और बचपन, जवानी, बुढ़ापा, इन्हीं तीन बातों पे उनके जीवन की कहानी निर्भर होती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए सोच के देखो, ठीक है, एक मच्छर पैदा हुआ, मच्छर पैदा होते ही जनन नहीं कर सकता, कुछ दिनों के बाद वो जनन करेगा, जनन करने के बाद वो एक उम्र के बाद मर जाएगा। उसने भी अपने जीवन में इस पदों को फॉलो किया। एक पौधा भी वैसा ही होता है, पैदा होते ही फूल फल देने नहीं लग जाता है, एक समय आता है फूल फल देने के लिए, तो जब वो लगा तब वो बचपन अवस्था में था, जब वो फल फूल देने लग गया वो जवानी हो गई उसकी, ठीक है, वो जो, अ, रिप्रोडक्टिव स्टेज हो गया, जनन प्रावस्था हो गई।
और जब वो फल फूल देना बंद होकर मर गया तो समझ लो कि वो वृद्धावस्था और मर गया। मनुष्य में भी वही होता है, मनुष्य हमेशा जनन नहीं कर सकता। 12-13 साल की उम्र तक उसे किशोरावस्था कहते हैं, बाल्यावस्था कहते हैं। 12-13 साल की उम्र के बाद जनन करना प्रारंभ करता है। प-, सत्ताईस मतलब छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन साल, 50 साल तक बोलते हैं कि जनन हो सकता है, उसके बाद वृद्धावस्था। सो पॉइंट इज कि जब जनन करने की तैयारी करनी है, जब जनन करने की तैयारी, अच्छा बचपने में होता क्या है, 12-13 साल मनुष्य जो है जनन करने की तैयारी करता है कि भाई हार्मोन बन जाए, शरीर वृद्धि कर जाए, ग्रोथ कर जाए, तब ना फिर स्पर्म वगैरह बनेगा, तब ना जनन करने योग्य बनेंगे। तो शरीर का निर्माण कर रहा होता है, शरीर का निर्माण कर रहा होता है। तो शुरुआत के समय में वो शरीर का निर्माण कर रहा है। जब वो निर्माण हो गया तो फिर वो वृद्धि हो गई और उसके बाद वो जनन करने लग गया। जनन समाप्त हो गया तो वृद्धावस्था आ गई। तो ओवरऑल आपके जीवन में जनन प्रावस्था यंग एज ही वो एज है जो मेन एज है, उससे पहले बाल्यावस्था, उसके बाद वृद्धावस्था। जनन नहीं, जनन की तैयारी कर रहे हो तो बाल्यकाल अवस्था, जनन हो गया तो जनन प्रावस्था, जनन खत्म हो गया तो वृद्धावस्था आ गई। जब आप कहेंगे इसका रोल क्या है, इसका रोल है, आपने कुछ पौधे देखे होंगे, जंतुओं में तो हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, पौधे में हम बात करते हैं, आपने कुछ पौधे देखे होंगे जो 2-3 महीना लगते हैं, 2-3 महीने में फल फूल बीज वगैरह लगाए और उसके बाद वो काट दिए जाते हैं। जस्ट लाइक धान गेहूं 2-3 महीने में ही काट दिए जाते हैं। ये एक वर्षीय पौधे हैं। अब आप इनमें से बहुत सारे कहेंगे कि भाई ये तो 3 महीने बस रहे, एक वर्षीय क्यों? अ, प्लांट वाले केस में एक वर्षीय पौधे का मतलब होता है एक सीजन में लगने वाले पौधे जो साल में केवल एक बार लगेंगे, जो साल में केवल एक बार लगेंगे वो एक वर्षीय पौधा है, एक ही सीजन में लग गया, ये हो गया धान और गेहूँ। ठीक, कुछ पौधे दो-दो सीजन तक लगते हैं, मतलब ठंड में लगते हैं, गर्मी में काटे जाते हैं, ठंड में लगते हैं, गर्मी के बाद काटे जाएँगे, इन्हें द्विवर्षीय पौधा कहते हैं जो दो सीजन रहते हैं। जस्ट लाइक मक्का वगैरह होता है, दो-दो सीजन तक लगा रहता है, अरहर वगैरह हो गई, दो-दो सीजन तक लगी रहती है, उसके बाद काटा जाता है। ठीक हो गया। उसके बाद कुछ लोग बहुत साल लगे रहते हैं, वो बहुत साल तक चलते रहते हैं, तब उन्हें कहा जाएगा बहुवर्षीय पौधे। कुछ लोग जैसे पौधे आपने देखा होगा, ये समझ गए ना, एक वर्षीय, द्विवर्षीय, बहुवर्षीय, एक मौसम में हो गए तो एक वर्षीय, दो मौसम में द्विवर्षीय, बहुत सारे मौसम में तो बहुवर्षीय। बताता हूँ एग्जाम्पल सारे इसके अभी। फिर कुछ आपने देखा हो, जैसे आपको पता होगा पहले जब आम लगाया जाता था ना, तो आम क्या होता था कि, आ, 3 साल 4 साल लगा हुआ है आम, पौधा बड़ा हो गया जब, तब उसमें फिर वो, आ, फूल लगता था आम का, और उसके बाद आम में फल वल आते रहते थे। ये एक बात होती थी।
अब क्या होता है, आप इस साल आप आपने आम लगाया, आम इतना बड़ा हुआ नहीं, अब आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन इतना बड़ा मान लो भी हुआ, थोड़ा सा भी छोटा आम हुआ, उसमें भी फल लग जाते हैं। कैसे पॉसिबल हुआ ये? लोगों ने क्या किया, कुछ करामात लगाई और उसकी जो बाल्यकाल अवस्था है उसको छोटा कर दिया, बाल्यकाल अवस्था को छोटा कर दिया, कायिक प्रावस्था को छोटा कर दिया और कह दिया कि डायरेक्टली जो है वो जनन करेगा। पहले गुलाब घर लाते थे, लगाते थे, गुलाब में फिर खूब जब बड़ा हो जाता था तब फूल लगता था। अब गुलाब का पौधा लाओगे इतना बड़ा तो उसमें एक फूल लगा हुआ तुमको मिलेगा कि नहीं नहीं ये फूल दे रहा है। तो ये हाइब्रिड तरीका, आर्टिफिशियल तरीका है। पर अगर प्राकृतिक तरीके से देखेंगे तो आप ये जानेंगे कि हर चीज की एक वक्त होती है, जीवन अवधि बटी हुई होती है। इस तरीके से हम बात करते हैं। चलिए भाई देखते हैं जीवन अवधि के बारे में क्या होते हैं। तो मान लो सबसे पहले प्लांट में बात करते हैं। इन प्लांट, अगर मैं प्लांट की बात कर रहा हूँ तो प्लांट पौधों में देखेंगे, क्योंकि बहुत अलग-अलग प्रकार के पौधे होते हैं, तो यहाँ तक हम लोग यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। इन प्लांट <clears throat> सबसे पहला कायिक प्रावस्था, कायिक प्रावस्था ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा शब्द हो गया जनन प्रावस्था, ठीक है, रिप्रोडक्टिव एज। कैसे पता चलेगा पौधों में कि जनन प्रावस्था आ गई? और तीसरा पॉइंट तो वृद्धावस्था तो है ही है, ठीक है। अब फिलहाल ये पॉइंट यहाँ पर आपको बताना है कि कैसे पता चला कि जनन प्रावस्था आ गई। तो याद रखना इन हायर प्लांट, उच्च वर्ग के पौधे, उच्च वर्ग माना जाता है खासकर आवृत बीजी को। नाम सुना आपने ये बात, आवृत बीजी, एंजियोस्पर्म कहते हैं बेटा इसको। क्या कहते हैं? एंजियोस्पर्म कहते हैं, आवृत बीजी, ठीक है। उच्च वर्ग जो आवृत बीजी है एंजियोस्पर्म में कायिक प्रावस्था के अंत में, प्रावस्था के अंत में, अंत में पुष्प का लगना, ये वही बात है, सबसे बड़ी बात होती है पुष्प का आना। जब पुष्प जो है ना, पुष्प का आना जनन प्रावस्था की शुरुआत है, जनन प्रावस्था की शुरुआत है। तो आपसे पूछा जाएगा कि बताओ पौधों में जनन शुरुआत है, कैसे माना जाता है कि वो जनन कर रहा होगा? तो याद रखना उस प्रावस्था के जनन की शुरुआत जो है माना गया है कि कायिक प्रावस्था जो जनन की शुरुआत बोली जाएगी वो क्या है? पुष्प। पौधों में मुख्य जनन अंग कौन है बेटा? पुष्प है। तो आप क्या कहेंगे, क्या जिसके पास पुष्प नहीं होता उसके पास लैंगिक जनन नहीं होता? होता है, इलेवेंथ वाले पॉइंट में पढ़ाया, इलेवेंथ में पढ़ाया जाता है, वो एक अलग तरीके से होगा, वो एक अलग तरीके से है। लेकिन हम ज्यादातर पुष्पों की बात करते हैं तो पुष्प में क्या होगा, पुष्पीय पौधे जो होते हैं ना, पुष्प उनका लैंगिक अंग है। पौधों में पुष्प उनका लैंगिक अंग है। इसका आना, जब पुष्प आएगा तो पता चल जाएगा हाँ जो है ना ये जो पुष्प है वो अब जवान हो चुका है, पुष्प अब जनन करेगा।
जब तक पुष्प नहीं है वो जनन नहीं करेगा, पुष्प आ गया अब वो जनन करेगा, ये पॉइंट आ जाता है। अगले बिंदु पे पहुँचते हैं। ठीक है भाई, चलो मान लिया कायिक प्रावस्था, जनन प्रावस्था और ये आपके पास में वृद्धावस्था, ये सारी चीज मैं समझ गया, बढ़िया। आगे बात करते हैं। अब ये जैसे पुष्प का आना, पुष्प जो मैं कह रहा था कि पुष्प का आना क्या है भाई, तो पुष्प का आना ही सारी कहानी है। ठीक है, पुष्प का आना ही सारी कहानी है। पुष्प आ गया तो कैसा आया, तो पुष्प कब आया, पुष्प के आधार पर कुछ पौधे एक वर्षीय हैं। चलो मुझे कमेंट सेक्शन पे फिर से पॉज करो वीडियो, बताओ एक वर्षीय पौधा आधार पर पौधा, कुछ पौधे होते हैं जो द्विवर्षीय होते हैं भाई, दो वर्ष में पुष्प आया, द्विवर्षीय पौधा आया। उसके बाद बहुवर्षीय पौधा, मतलब जैसे पौधे जैसे जैसे पुष्पन देंगे वैसा वैसा पता चलेगा कि भाई वो पौधा कैसा है, उसने पुष्प कब दिया। बहुत सालों में दिया तो आप देखेंगे कि पुष्प कब आया, बहुत वर्ष में बहुवर्षीय हो जाएगा, दो वर्ष दो सीजन में आया द्विवर्षीय आ गया, एक इस सीजन में आ गया, एक ही वर्ष के अंतर्गत में आ गया तो एक वर्षीय पौधा है भाई। जैसे तुम देखो धान हो गया मान लो, ठीक है, धान भले साल भर नहीं रहता लेकिन सीजन में जब आया पुष्प आया तभी आया, अब अगले साल वो वेट करना पड़ेगा पुष्पन के लिए, तो एक वर्षीय मान लिया जाता है, भले वो लगे तीन महीने ही, लेकिन हमने मान लिया कि वो एक वर्ष में एक बार पुष्प देगा, भले मर जाएगा, फिर अगले साल फिर आएगा, फिर पुष्प देगा, फिर, तो एक वर्षीय मान लिया जाता है। ये तुम्हारा साल नहीं है कि इसका जो है 21 जनवरी को, 31 जनवरी को इसका न्यू ईयर पार्टी मनाया जाएगा, ऐसा नहीं है। इसका वर्ष है, पुष्प एक बार साल में आया, एक सीजन में एक बार आया, फिर अगले सीजन में फिर आएगा, फिर अगले सीजन में फिर आएगा। तो भाई बसंत ऋतु मौसम में एक ही बार आती, गर्मी एक ही बार आती, ठंड एक ही बार आती है, तो इसलिए एक वर्षीय। जब वो एक वर्ष दो वर्ष ले लेगा, वो दो सीजन क्रॉस कर जाएगा, द्विवर्षीय पौधा कहलाएगा। जब ऐसे बहुत सारे वर्ष वो क्रॉस कर जाएगा तो बहुवर्षीय पौधा कहलाएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि एक वर्षीय, द्विवर्षीय, इन सब चीजों में अपन को बात करना है, ठीक है। तो याद रखना ये पौधे जो होते हैं एक वर्षीय पौधा होता है, इनको पता लगाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि कब ये फेज आएँगे, लेकिन एक वर्षीय पौधा आसान है, धान गेहूँ ये सब आता है। द्विवर्षीय पौधा मक्का वगैरह आते हैं, इसमें अरहर वगैरह आता है, ये पौधा है। अब हम डायरेक्टली जो सबसे बड़ा सवाल आता है वो बहुवर्षीय पौधे के नाम पे आता है कि बहुवर्षीय पौधा क्या है। आइए बहुवर्षीय पौधा के बारे में बात करते हैं। इसको नाम कहा जाता है पेरिनियल, पेरिनियल प्लांट, है ना, बहुवर्षीय पौधा। आइए इनकी कुछ कहानियों को समझते हैं, और ये क्वेश्चन में बहुत पूछा गया है, बहुत ज्यादा। अब आपके सामने एक पौधा है जिसका नाम है बंबू, बाँस, ठीक है। बाँस को आपने देखा होगा। बाँस जो है वो 50-100 सालों में, 50-100 सालों में कभी केवल जीवन में एक बार, जीवन में एक बार पुष्पन करता है, पुष्पन करता है। इसका मतलब यह है कि यह 50 से 100 सालों तक यह कायिक अवस्था में रहता है और जिस साल यह पुष्पन कर लिया, 50-100 सालों में एक बार, जिस बार वो पुष्पन कर लिया वो उस बार जवान हुआ, उसके बाद तुरंत वृद्ध हो गया। यह बहुवर्षीय पौधा है कि बैम्बू 50 से 100 साल में, भाई 50 से 100 साल में एक बार पुष्पन होता होगा। सोचो कोई अपने जीवन में एक आध बार पुष्पन देख पाया तो देख पाया, नहीं तो देख भी नहीं पाएगा। 50-100 सालों में बांस एक बार पुष्पन करता है, केवल एक बार जनन करता है। इसका कायिक अवस्था कितने साल की थी? 50 से 100 साल की। एक और नीचे एग्जाम्पल लिखा हुआ बेटा, बैम्बू प्लांट के अलावा दूसरा एग्जाम्पल लिखा हुआ है, इसका नाम है नीला कुरंजी। नीला कुरंजी के बारे में कहा जाता है कि इसको, इसका दूसरा नाम आता है, हिंदी में लिख देता हूं मैं आपको, स्ट्रॉबिलस। इसका नाम है स्ट्रॉबिलस कुंथियाना, स्ट्रॉबिलस कुंथियाना। और स्ट्रॉबिलस कुंथियाना जो है बेटा, ये एक पौधा है नीला कुरंजी। ये जो है ना साउथ के पर्वतों में लगा रहता है। ये लगभग लगभग माना जाता है कि हर 10-12 सालों में, माना जाता है कि 10-12 सालों में, 12 साल में पुष्प आते हैं, में नीला पुष्प आता है। और ये इतना पुष्प आ जाता है, पुष्प आता है। अभी लास्ट ईयर जो है ना 2020 के आसपास का, 20 नहीं सॉरी, शायद ना 21 के आसपास की न्यूज मिली थी 2021 में कि भाई 2021-22 के आसपास जो समय था, 21-22 में समय था, उसमें खबर मिली थी कि हाँ भाई साउथ के बहुत सारे पहाड़ों में ये नीला स्ट्रॉबिलस कुंथियाना आया। इसको देखने के लिए बहुत पर्यटन में आते हैं लोग, बहुत ज्यादा, बहुत सुंदर दिखता है, पूरा पहाड़ी नीली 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 दिखाई देगी। नीला कुरंजी इसका नाम है, स्ट्रॉबिलस कुंथियाना है। कभी कभी लगता है तो देखने पे लगता है कि यार ये पहाड़ी अचानक से नीली कैसी हो गई भाई पूरी, तो बहुत पर्यटक देखने आते हैं। ये लाइन जरूर याद रखना, बहुत पूछा जाता है कि पेरिनियल प्लांट यानी बहुवर्षीय पौधे क्या हैं। बहुवर्षीय पौधे वो पौधे होते हैं जो आ, बहुत सालों के बाद अचानक से पुष्पन करते हैं, उनका यौवनावस्था बहुत रेयर आता है, बहुत सालों के बाद आता है, इसलिए हम उसे बहुवर्षीय पौधा कहते हैं। बांस हो गया, 50 से 100 साल बाद पुष्पन करेगा, मतलब 50 से 100 सालों में एक बार वो कभी कभार वो काम करेगा। और दूसरा पार्ट जो है यहां पर जो है नीला कुरंजी कहलाएगा, स्ट्रॉबिलस कुंथियाना कहलाएगा, स्ट्रॉबिलस कुंथियाना दूसरा पॉइंट आता है जिसके हिसाब से हम इसमें बात करेंगे। तो ये जो है नीला पुष्प होता है इसमें, समझ रहे हैं बात को। इस तरीके से वो 12-13 साल में कभी एक आध बार पुष्पन हुआ तो हम ये मान लेते हैं कि वो हम ये मान लेते हैं कि वो ऐसा काम किया होगा। चलिए भाई बढ़िया, ये भी एक कहानी हो गई, बढ़िया इंटरेस्टिंग पॉइंट आ गए इनके हिसाब से। अब पॉइंट आते हैं कि प्लांट्स में, प्लांट का तो हो गई कहानी, अब हम आते हैं बेटा एनिमल्स में। एनिमल्स में, एनिमल्स में भी वही कहानी होती है, जुवेनाइल फेज हो गया। एनिमल्स में क्या होता है, जुवेनाइल फेज हो गया। एनिमल्स में होता है हमारे पास में जुवेनाइल मतलब समझते हो ना, एकदम बचपना अवस्था, उसके बाद जनन अवस्था, उसके बाद वृद्धि वृद्धावस्था। इन तीनों परिस्थिति में बदलते समय, इन तीनों परिस्थिति में बदलते समय बदलाव दिखाई देते हैं। मनुष्य की बात तो हम कर ही लेंगे, पौधों की बात अगले चैप्टर में। हम कुछ छोटे-छोटे जानवरों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है। छोटे-छोटे जानवरों के बारे में हम बात करने वाले हैं कि कैसा पॉइंट होता है, ठीक है। तो अब क्या होगा, इन एनिमल्स में, एनिमल्स में, किशोरावस्था, किशोरावस्था के दौरान असल में क्या होगा, किशोरावस्था में क्या होगा, किशोरावस्था के दौरान, के दौरान शारीरिकी और आकारिकीय, शारीरिकी, शारीरिकीय, ठीक है, एवं आकारिकीय मतलब अंदर से और बाहर से बदलाव आते हैं। आकारिकीय, आकारिकीय, आकारिकीय बदलाव आते हैं, ठीक है, बदलाव आते हैं। मतलब इंसान वृद्धि कर रहा होता है, जो भी जीव है वो वृद्धि कर रहा होता है, बदलाव आते हैं, वृद्धि कर रहा होता है, और वृद्धि करने के बाद जो है वो रिप्रोडक्टिव स्टेज में आता है और यह फिर जनन प्रावस्था में प्रवेश करता है, जनन प्रावस्था में प्रवेश करता है। एक बार ये काम कर गया तो उसके बाद जनन प्रावस्था में प्रवेश करता है, ये पॉइंट आ जाता है, ठीक है। तो पहले वो जनन, फिर जनन प्रावस्था में प्रवेश करता रहता है एनिमल्स में, धीरे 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 वो आगे बढ़ेगा, ठीक है। अब जैसे अगर अपन को देखें कि वो वृद्धावस्था में कब आता है, कैसे आता है, क्या-क्या चीजें होती है, तो इस तरीके से हम दो प्रकार से जीव देखते हैं कि कुछ जीव होते हैं जैसे बर्ड्स। अब ये छोटी-छोटी बातें हैं, इसको बस देख लो और सुन लो कि सब बर्ड्स हैं। आपको पता है पक्षी हर समय अंडे नहीं देते, मुर्गी हर समय अंडे नहीं देती, तो कुछ खास समय पे ही वो अंडे देती है, ठीक है, कुछ खास समय पे ही वो अंडे देती है। तो पक्षियों की बात ये होती है कुछ खास समय पे अंडे देती है, जबकि अगर अपन जंतुओं की बात करें तो जंतुओं में भी वैसे ही कुछ होता है कि जंतु भी भाई हमेशा जनन नहीं करते, कुछ में मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, किसी में ऑस्ट्रस साइकिल होता है, कुछ लोग अंडे देते हैं, कुछ लोग जो हैं वो जंतु देते हैं, कुछ लोग जो हैं वो, वो किसी मौसम बस में बच्चे पैदा करते हैं, कुछ लोग हमेशा बच्चा पैदा करते रहते हैं। आइए इनकी कहानियों को समझते हैं, आइए इनके पॉइंट को समझते हैं कि यह बदलाव एनिमल्स में जो प्रवेश करता है जनन प्रावस्था में, इसके बाद क्या होता है, ठीक है। अब यहां पर पार्ट आएगा, जैसे मान लो एग्जाम्पल हो गया बर्ड्स का, पक्षी का।
बर्ड्स यानी किसका हो गया, पक्षी का। जैसे पक्षी के बारे में बात करें तो पक्षी हमेशा ब्रीडिंग नहीं करवाते। बर्ड जो होते हैं वो हमेशा ब्रीडिंग नहीं करवाते हैं। ये जब करते हैं तो ये साल में किसी भी समय जो होगा वहां पर मान लें कुछ खास सीजन में ही अंडे देते हैं। पक्षी कुछ खास सीजन में अंडे दिए, जिस समय पे दिए उसको अपन कह देंगे कि एग अंडा दे देगा। पक्षी जो है अंडा हर मौसम में नहीं देता, ये बात मैंने बता दी, वो लिख लेना अपनी कॉपी में कहीं पर भी कि जो पक्षी हैं अंडे हर मौसम में नहीं देते, ये सीजनल होता है, ठीक है। ये मौसमी, मौसमी आधार पर, किसी खास मौसम आधार पर अंडे देते हैं, ठीक है, किसी खास मौसम आधार पर ये लोग अंडे देते हैं, ये बात निकल कर आती है। हर समय ये अंडे नहीं देते, पक्षियों का एक लिमिट रहता है, वो उसी समय पे अंडे दे सकते हैं, हमेशा अंडे नहीं दे सकते। अगर आप बनाइए कुछ इनकी कैपेसिटी आर्टिफिशियल तौर पर बना सकते हैं, ठीक है, मौसमी आधार पर अंडे देते हैं, परंतु ये भी एक बात निकल कर आती है, परंतु पोल्ट्री फॉर्म में, पोल्ट्री में कृत्रिम तौर पर विकसित किया जाता है, कृत्रिम तौर पर विकसित किया जा सकता है, तौर पर विकसित किया जाता है, ये एक पॉइंट आता है। तो जैसे मैंने पौधों में बताया ना कि पौधों में भी किया जा सकता है, वैसे जंतुओं में भी किया जा सकता है, है ना, मतलब पोल्ट्री फार्म वाले जो जानवर होते हैं उनमें भी हम थोड़ा बहुत बदलाव कर सकते हैं। पौधों में तो हम कर ही सकते हैं, पौधों में तो आपको पता है आम जो भाई इतने सालों में लगने वाला था वो आम जो है कभी भी लग सकता है। वैसे ही हर पौधे के लिए हम ये मानते हैं कि हर पौधा जो बाद में पुष्प देने वाला था उसको हम कल ही परसों पुष्प लगवा के बढ़िया जनन करवा लेंगे, फल भी विकसित उसका करवा ही लेंगे, ठीक है। चलिए भाई बढ़िया। इसके बाद हमारे पास में आते हैं जो जीव हैं, जीव हैं उनमें से कुछ प्लासेंटल मैमल्स हैं। प्लासेंटल का मतलब होता है अपरा स्तनी, जिनके पास पाया जाता है वो अपरा स्तनी होते हैं। अब ये जो अपरा स्तनी होते हैं इनमें भी कुछ बदलाव आता है, इनके भी बच्चे पैदा करने की जो क्षमता है वो एकदम अलग-अलग प्रकार का होता है। इनके पास ओवरी होता है, अंडाशय होता है, रिप्रोडक्टिव फेज होता है। इसमें अब दो प्रकार के होते हैं। अपरा स्तनी जिनके पास अंडाशय वगैरह होगा तो ये क्या होते हैं, ये दो प्रकार के हो सकते हैं। एक का नाम होता है बेटा जिसमें ना ऑस्ट्रस साइकिल होता है, ऑस्ट्रस साइकिल, ऑस्ट्रस चक्र, या इसे कहते हैं मद चक्र। आपको पता होगा कि ये मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है ऑस्ट्रस, और दूसरे का नाम होता है मेंस्ट्रुअल, मेंस्ट्रुअल चक्र ये कहा जाएगा, और इसे कहते हैं भाई ऋतु स्त्राव, ऋतु स्त्राव या ऋतु चक्र कहा जाता है, मासिक चक्र कहा जाएगा इसको। ये एक चेंजेस आ गया, मासिक चक्र कहा जाएगा। ये हर महीने होगा, यह हर महीने होगा, ठीक है, और ये खास किसी सीजन में, खास मौसम में, खास मौसम में। तो ये एक बहुत बड़ी बात आती है कि भाई ये कब बदलाव आया। ऑस्ट्रस चक्र, मद चक्र जो है प्लासेंटल वाला जो है वो खास मौसम में होगा। मेंस्ट्रुअल साइकिल हर महीने होता है, हर महीने चाहे जो मौसम हो ये बदलाव आएगा। बताओ ऑस्ट्रस साइकिल किसमें पाया जाता है बेटा? नॉन प्राइमेट, नॉन प्राइमेट का मतलब होता है जैसे भाई हो गई तुम्हारे पास गाय, भेड़ हो गई, बकरी हो गई, ठीक है, ऊंट हो गया, ये सारे एग्जाम्पल जो है ना वो ऑस्ट्रस चक्र वाले हैं। मद चक्र वाले साल भर सीजन नहीं रहता, मद चक्र कभी-कभी चलता है। और मेंस्ट्रुअल साइकिल एग्जाम्पल में आता है बेटा, तो आप बोलेंगे इसमें प्राइमेट, और प्राइमेट में कौन आता है? मनुष्य। कौन आता है बेटा इसमें? मनुष्य आता है, बंदर आते हैं, कपी आता है। ये सारे एग्जाम्पल जो हैं भाई ये प्राइमेट के हैं और इसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल पाया जाएगा। सो मुझे उम्मीद है आप तक यहां पर पॉइंट आपको बन जाएंगे, पूरी कहानी आपको समझ में आ जाएंगे। एक आखिरी क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, बताइएगा कि आपसे आंसर क्या सही है। जैसे एक एग्जाम्पल है, जैसे कुत्ता, डॉग, ये किस में आएगा? इसमें मद चक्र होगा कि इनमें आ, मासिक चक्र होगा? मुझे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताएं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। लाइक करेंगे वीडियो को, सब्सक्राइब भी करेंगे, अपने दोस्तों को साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और जितने भी क्वेश्चन मैंने पूछे हैं कमेंट सेक्शन पे जवाब जरूर बताएं। हिट लाइक बटन, सब्सक्राइब भी कर लेना भाई। Thank you, bye bye.